Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज के वीडियो में हम salwar बनाना सीखेंगे। तो ये salwar मैं घेर वाली बनाऊंगी और ये salwar हमारी कम कपड़े में बनेगी। जैसे मेरे पास ये पौने दो मीटर कपड़ा है, पूरा दो नहीं है, दो से कम है, दस इंच इसमें दो मीटर से कम है। तो इसमें हम एकदम खुली salwar बनाना सीखेंगे। कपड़े को उल्टा करके इस तरह से फोल्ड कर लेना है। ये चार फोल्ड में है, ये देखिए इस तरह से फोल्ड कर लिया है और एकदम बराबर करके इन्हें फोल्ड करके ऐसे रख लेना है। एक भी सलबट अंदर नहीं रहना चाहिए। तो इस तरह से कपड़े को मैंने रखा है। ये हमारी ओपन साइड है और ये फोल्डेड साइड है और यहाँ से भी ये फोल्डेड है, यहाँ से ओपन है। अब क्या करना है, सबसे पहले हमें यहाँ से आधा इंच लेना है। यहाँ पे क्यों कपड़ा हमारा थोड़ा आगे पीछे होता है तो बराबर हो जाए, तो बाद में सिलने में दिक्कत रहती है। तो इसे हमें इस तरह से लाइन लगा के सीधा कर लेना है, इसी तरह cutting कर लेनी है। अब हमें salwar का मेजरमेंट लेना है। जैसे मेरी salwar की लंबाई है थर्टी नाइन इंच, उसमें हमें बेल्ट डालनी है छः इंच की, तो ये रह जाएगा थर्टी थ्री इंच। तो हमारी लंबाई आ जाएगी थर्टी थ्री इंच, उसमें छः इंच की बेल्ट आएगी। तो यहाँ से लेके यहाँ तक लंबाई रखनी है थर्टी थ्री इंच, तैतीस इंच, और इसको हमें सीधा इस तरह से लाइन लगा देंगे। इसके बाद यहाँ से आसन रखना है। तो नॉर्मल आसन हमारा नाइन इंच होता है। अगर आप मोटे हैं तो दस इंच रख सकते हैं और पतले हैं तो आठ इंच रख सकते हैं। इसके बाद देखिए, यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमारा पोंचा आएगा। ये एक्स्ट्रा कपड़ा है, इतना इतनी हमारी लंबाई है। तो पोंचा आप जितना रखना चाहते हैं रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे सात इंच रखा है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे मार्जिन का। अब मेजरमेंट टेप को इस तरह से रखना है और यहाँ पर हमें ये मार्किंग कर लेनी है। ये मार्किंग हो गई। इस तरह भी हम कट कर सकते हैं, लेकिन इसमें क्या है, हमारी salwar उठती है बाद में, तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा शेप दे देनी है इस तरह से, यहाँ पर मिला देना है जाके। अब सिंपली इसकी cutting कर लेंगे। जैसे ये है, यहाँ से cutting करनी है। तो ये cutting हो गई है। अब इसको हमें सीधा कर लेना है। ये हमारा बेल्ट के काम आएगा कपड़ा। ये cutting हो गई है। अब ये कपड़ा बचा है, इसी में हमारी बेल्ट बनेगी। तो बेल्ट कैसे बनाएंगे, जैसे मान लो कमर हमारी है फोर्टी इंच, फोर्टी इंच का हमें चौथा भाग लेना है। ये
यहाँ से लेंगे दस इंच और यहाँ से दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। इस साइड से साढ़े आठ इंच लेना है। छः इंच बेल्ट है और अढ़ाई इंच हमारा एक्स्ट्रा रहेगा फोल्डिंग के लिए। यहाँ से लाइन लगा लेनी है सीधी और इस कपड़े को यहाँ से cutting कर लेनी है।
अब ये हमारी सलवार बनके रेडी हो गई।